दो हज़ार चौबीस के हरियाणा विधानसभा चुनाव को लेकर आज के सियासी हालात पर Khari Khari News के सर्वे में हम आपको बता चुके हैं कि कांग्रेस, bjp, jjp, इनेलो और आम आदमी पार्टी कहां पर खड़े हैं। इस सिलसिले को हम आगे भी जारी रखेंगे और आपको बताएंगे कि क्षेत्र वाइज हरियाणा में आज की पोजीशन क्या है, उत्तर हरियाणा में कौन सी पार्टी आगे है, पश्चिम हरियाणा में कौन सी पार्टी का दबदबा है, मध्य हरियाणा यानी बांगर में कौन सी पार्टी दो हज़ार चौबीस में आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है, अहिरवाल में किसका डंका बजने के आसार हैं, पश्चिम हरियाणा में कौन सी पार्टी का दबदबा रहेगा, ओल्ड रोहतक जिले में कौन सी पार्टी दो हज़ार चौबीस में फतेह हासिल करेगी और दक्षिण हरियाणा में दो हज़ार चौबीस में कौन सी पार्टी लीड करेगी। इन सभी पहलुओं को गहराई से एक सर्वे में जानने से पहले आज हम आपको बताएंगे कि हरियाणा में bjp jjp gathbandhan के मंत्री आज कौन सी सीट पर कौन सा मंत्री हार और जीत की पोजीशन में है। खट्टर सरकार और दुष्यंत सरकार में इस समय चौदह मंत्री हैं। चौदह मंत्री में से ग्यारह मंत्री bjp कोटे के हैं और तीन मंत्री jjp कोटे के हैं। चौदह मंत्रियों में से आज की तारीख में कौन सा मंत्री हार सकता है और कौन सा मंत्री जीत सकता है, इसके बारे में आज हम आपको विस्तार से बताएंगे। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के लिए करनाल सीट पर दो हज़ार चौबीस में जीत की हैट्रिक लगाने से कोई नहीं रोक सकता, यानी तीसरी बार भी सीएम मनोहर लाल खट्टर करनाल विधानसभा सीट पर जीत के प्रबल दावेदार हैं। दुष्यंत चौटाला अपनी उचाना की विधानसभा सीट पर दो हज़ार चौबीस में भी जीत के प्रबल दावेदार रहेंगे। तीसरे नंबर के मंत्री गृह मंत्री अनिल विज अंबाला कैंट सीट पर फिफ्टी फिफ्टी के मुकाबले में फंसेंगे। शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर दो हज़ार चौबीस की परीक्षा में पास और फेल होने की कगार पर खड़े हैं, यानी फिफ्टी फिफ्टी के मुकाबले में फंसे हुए हैं। खेल मंत्री संदीप सिंह की पेहवा सीट पर पोजीशन बेहद खराब है और वो साफ तौर पर हारते हुए नजर आ रहे हैं। महिला विकास मंत्री कमलेश ढांडा कलायत सीट पर हारती हुई नजर आ रही हैं। उकलाना से राज्य मंत्री अनूप धानक भी हार की कगार पर खड़े हैं। टोहाना से पंचायत और विकास मंत्री देवेंद्र बबली दूसरी बार लगातार जीत सकते हैं। हिसार से कमल गुप्ता हारते हुए नजर आ रहे हैं। नारनौल से मंत्री ओम प्रकाश यादव तीसरी बार भी जीत दर्ज कर सकते हैं। बनवारी लाल बावल सीट से सत्ता की जीत की हैट्रिक लगा सकते हैं। मूलचंद शर्मा बल्लभगढ़ सीट पर फिफ्टी फिफ्टी के मुकाबले में फंसे हुए हैं। कृषि मंत्री जेपी दलाल लोहारू सीट पर फिर जीत दर्ज कर सकते हैं। बिजली मंत्री रणजीत सिंह रानिया सीट पर फिफ्टी फिफ्टी में फंस सकते हैं। यानी चौदह मंत्रियों में से छह मंत्री दोबारा फिर से जीतते हुए नजर आ रहे हैं, चार मंत्री हारते हुए नजर आ रहे हैं और चार मंत्री फिफ्टी फिफ्टी के मुकाबले में फंसे हुए हैं। खट्टर सरकार के मंत्रियों के लिए दो हज़ार चौबीस का चुनाव एक बार फिर भारी पड़ सकता है। आपको बता दें दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में भी खट्टर सरकार के दो तिहाई मंत्री हार गए थे। सिर्फ मुख्यमंत्री मनोहर लाल, अनिल विज और बनवारी लाल तीन ही मंत्री जीत पाए थे। दो मंत्रियों को टिकट नहीं मिली थी, जिनके नाम विपुल गोयल और राव नरवीर सिंह थे। बाकी सारे मंत्री चुनाव हार गए थे। दो हज़ार चौबीस में भी खट्टर सरकार के मंत्रियों की पोजीशन बेहद खराब नजर आ रही है, लेकिन वह पोजीशन दो हज़ार उन्नीस से बेहतर है, क्योंकि चौदह में से छह मंत्री जीतते हुए दिख रहे हैं और सिर्फ चार मंत्री ही साफ तौर पर हारते हुए नजर आ रहे हैं। चार मंत्री फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के मुकाबले में फंसे हुए हैं। हम आपको एक बार फिर बता दें कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव को लेकर जो माहौल है उसको आज की तारीख में अगर हम मापने का काम करें, जांचने का काम करें, अगर आज की तारीख में चुनाव होते हैं तो सीएम मनोहर लाल खट्टर करनाल सीट पर जीत की हैट्रिक लगाते हुए नजर आ रहे हैं। डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला उचाना सीट पर फिर जीत की दहलीज पर खड़े हैं। अनिल विज अंबाला कैंट सीट पर फिफ्टी फिफ्टी के मुकाबले में फंसे हुए हैं। शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर जगाधरी सीट पर फिफ्टी फिफ्टी के मुकाबले में फंसे हुए हैं। पेवा सीट से खेल मंत्री संदीप सिंह हार के कगार पर खड़े हैं। कलायत से मंत्री कमलेश ढांडा हारती हुई नजर आ रही हैं। उकलाना से मंत्री अनूप धानक हारते हुए नजर आ रहे हैं। टोहाना से मंत्री देवेंद्र बबली जीत का दुक्का लगाने की कगार पर खड़े हैं। हिसार से स्थानीय निकाय मंत्री कमल गुप्ता हारते हुए नजर आ रहे हैं। नारनौल से मंत्री ओम प्रकाश यादव जीत की हैट्रिक लगाते हुए नजर आ रहे हैं। बावल से मंत्री बनवारी लाल जीत की हैट्रिक लगाते हुए नजर आ रहे हैं। बल्लभगढ़ से मंत्री मूलचंद शर्मा फिफ्टी फिफ्टी के मुकाबले में खड़े हैं। जेपी दलाल कृषि मंत्री लोहारू सीट पर फिर जीत सकते हैं और रणजीत सिंह रानिया सीट पर फिफ्टी फिफ्टी के मुकाबले में फंसे हुए हैं। यानी खट्टर सरकार के मंत्रियों के लिए दो हज़ार चौबीस में मिला जुला आसार रहने की उम्मीद नजर आ रही है, नज़ारा दिख रहा है। खट्टर सरकार के चौदह मंत्रियों में से छह मंत्री जीतने के कगार पर हैं, चार मंत्री हारते हुए नजर आ रहे हैं और चार मंत्री फिफ्टी फिफ्टी के मुकाबले में फंसे हुए हैं। खट्टर सरकार के मंत्री अगले डेढ़ साल में अपनी परफॉर्मेंस को लेकर क्या कामकाज करते हैं, जनता में नाराजगी दूर करने के लिए क्या कदम उठाते हैं और अपने वोट बैंक को मजबूत करने के लिए क्या क्या उपाय करते हैं, इन सभी कदमों के ऊपर दो हज़ार चौबीस का चुनाव डिपेंड करेगा। लेकिन हारने वाले जो चार मंत्री हैं उनके लिए हालात अभी से बेकार और ख़राब नज़र आ रहे हैं। इन चारों मंत्रियों यानी संदीप सिंह, कमलेश ढांडा, अनूप धानक और कमल गुप्ता, चारों के लिए ही आज की तारीख में हालात सबसे खराब हैं और इनको जीत दर्ज करने के लिए बड़ा उलटफेर करना होगा। उन्हें अपने कार्य क्षेत्रों में, अपने विधानसभा क्षेत्रों में जमकर पसीना बहाना होगा। अगर इन मंत्रियों का कामकाज नहीं सुधरा, परफॉर्मेंस नहीं सुधरी, तो इनके हारने के प्रबल आसार हैं। फिफ्टी फिफ्टी के मुकाबले में फंसे चारों मंत्री, गृह मंत्री अनिल विज, शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर, परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा और बिजली मंत्री रणजीत सिंह भी फिफ्टी फिफ्टी के कड़े मुकाबले में फंसे हुए हैं, यानी ये चारों मंत्री पाँच हज़ार से कम के अंतर पर जीत भी सकते हैं और हार भी सकते हैं। खट्टर सरकार के मंत्रियों की परफॉर्मेंस और उनके इलाकों में लोगों की भावनाओं और रिएक्शन के लिए हम फील्ड में जाकर भी जायजा लेंगे। इन मंत्रियों की परफॉर्मेंस और कार्यप्रणाली को जानने के लिए आप लगातार Khari Khari News के साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।